Hello everyone, MCC mop up round allotment list जारी हो चुकी है, यानी कि काउंसलिंग खत्म हो चुकी है। Stray Vacancy Round अभी भी बाकी है, लेकिन वैसे देखा जाए तो 90% आपकी काउंसलिंग जो है वो खत्म हो चुकी है और जिनको जो सीट मिलनी चाहिए थी वो मिल चुकी है। तो अब बात यह है कि सर कट ऑफ क्या रहा है, एमसीसी का जो मॉपअप राउंड का कट ऑफ है वो क्या रहा होगा JIPMER के लिए, जो ओपन JIPMER सीट्स हैं उनके लिए, AIIMS के लिए, BHU ओपन, AMU ओपन और ESI इंटरनल। ये मैंने ESI इंटरनल कई कमेंट्स मेरे पास में आए ESI कैटेगरी वालों के कि सर हमें यूट्यूब के ऊपर कहीं पर भी ESI इंटरनल कैटेगरी का कट ऑफ नहीं मिलता, जिससे कि हमें काउंसलिंग में बड़ी दिक्कतें होती है एंटिसिपेट करने के लिए। तो उनके लिए मैंने एक लास्ट में एक स्लाइड ऐड कर दी है यहाँ पर। ओके, तो चलिए वन बाय वन हम सभी की स्लाइड्स देखते हैं क्या कट ऑफ रहा है भाई एमसीसी का। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको प्राइवेट कॉलेजेस जो भी डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं उनके बारे में और डीयू के जो कॉलेजेस हैं उनकी कट ऑफ के बारे में बताऊंगा, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर कई और जानकारियां भी मैं आपको दूंगा। तो पहले हम इनको कवर करते हैं। AIIMS, ये इसका स्क्रीनशॉट ले लो। मैंने AIIMS का राउंड टू और मॉपअप राउंड दोनों का कट ऑफ यहां पर लिख दिया है एआईआर के फॉर्म में, और उनकी जो कॉलेजेस का जो लोकेशन है वो मैंने आप सामने मेंशन कर दिया है, तो आप इजीली यहां से देख सकते हैं। ओके, तो AIIMS का कट ऑफ यहां पर JIPMER की ओपन सीट्स का राउंड टू का और मॉपअप का कट ऑफ आपको दे दिया गया है। स्टार जहां पर है इसका मतलब है कि ये अपडेट हुआ है मॉपअप के अंदर इस रैंक पर। ओके, जैसे कि राउंड टू में three one two three one पे क्लोज था तो थ्री जीरो नाइन पे क्लोज है। तो ये JIPMER का स्लाइड है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं डियर। फिर देखिए BHU ओपन सीट्स जो है उनका कट ऑफ देखिए, इन सभी कैटेगरीज के लिए आपको देखने को मिलेगा कि दो दो जगह चेंजेस देखने को मिले, एससी कैटेगरी में और आपको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर। क्यों? क्योंकि फ्रेश अलॉटमेंट हो सकता है ना। मॉपअप राउंड के अंदर क्या होता है कि फ्रेश अलॉटमेंट के चांसेस भी बहुत ज्यादा होते हैं, तो बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है यहाँ पर, जो कि देखने को मिल रहा है आपको। ओके, AMU की ओपन सीट जनरल कैटेगरी का राउंड टू का कट ऑफ ये है और मॉपअप का कट ऑफ ये आ गया है इस साल का AMU का। ओके, नेक्स्ट देखिएगा तो ये है ESI का इंटरनल का कट ऑफ। अब ESI इंटरनल कट ऑफ में आप देख लीजिए, उनमें सामने मैंने कॉलेजेस मार्क कर दिए हैं और जो जो कैटेगरी में अपडेट हुआ है वो मैंने आपको मेंशन कर दिया है, मॉपअप और round two, mop up round two करके मेंशन कर दिया है आपको कैटेगरी के सामने कॉलेजेस के साथ इंटरनल ESI का। और आपको पता है ESI का 15% या मैं कहूंगी ESI का जो ऑल इंडिया कोटा है वो राउंड टू के अंदर ही खत्म हो चुका है। राउंड टू के अंदर जितनी भी चीजें यानी कि जितनी भी सीट्स जो खाली रह गई थी वो स्टेट को भेज दी गई थी। ESI की खाली सीट्स ESI कैटेगरी में भेज दिया मॉपअप के लिए। तो इस तरीके से ये सारे कट ऑफ्स हैं जो आपको स्टेट के अंदर जो है वो काउंसलिंग जो आपकी हो रही है उसके अंदर आपको हेल्प करेंगे। ESI मिलने के बाद कोई भी ये नहीं सोचेगा कि सर हम स्टेट के अंदर कोई कॉलेज ले लें, क्योंकि ESI के कॉलेजेस अच्छे होते हैं।
बाकी हम बात करें AIIMS जो है वो जो लास्ट में AIIMS है, जैसे AIIMS जम्मू है, उसमें कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं स्टूडेंट की भाई AIIMS जम्मू छोड़ के स्टेट के अंदर कुछ अच्छा कॉलेज मिल जाए तो स्टेट में ले सकते हैं। तो ये चेंजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर जो भी सीट वैकेंट होगी मॉपअप में जो रिपोर्ट नहीं करेंगे और या फिर सीट सरेंडर कर देंगे, वो Stray Vacancy Round में भेज दी जाएंगी। और Stray Vacancy Round के अंदर क्या होगा भाई कि वहां पर टेन टाइम्स जो सीट्स अवेलेबल होंगी उनका टेन टाइम्स जो नंबर आएगा उन स्टूडेंट को इन्वाइट करेंगे और वो सीट जो है वो उनको फुलफिल कर दी जाएगी। करेक्ट। अब प्राइवेट कॉलेजेस से रिलेटेड, डीम्ड यूनिवर्सिटी से रिलेटेड वीडियो जो है वो नेक्स्ट आपको मैं दे ही रहा हूं। साथ ही साथ में स्टेट के जो डिफरेंट स्टेट के जो भी डेटा अब तक मिले हैं, जो अच्छे हैं, जो कैटेगरी वाइज आपको कट ऑफ जो है उनको बताते हुए वो डेटा होंगे डिफरेंट स्टेट्स के, मैं आपके सामने दे दूंगा। और स्टेट्स के अभी भी राउंड्स बाकी हैं, स्टेट का गेम अभी भी बाकी है, तो आप बने रहिए मेरे साथ में। ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगर नए वीडियोस आपको चाहिए तो। ओके, और इसके बारे में अगर कोई आपको चीज़ जाननी है या फिर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे भेज सकते हैं, मैं कमेंट में आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। Thank you so much.